हेलो, आवाज़ आ रहा है मेरा? सुनाई दे रहा है आवाज़? पहले हम लोग को आज ऐसे क्वेश्चन करना है, जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है उसके ऊपर क्वेश्चन करना है। चलो एक बार सब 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 लोग हेलो हेलो बोल दो। शिरीन, दानिया, शिखा, खुशबू, नीतू, सब लोग एक बार हेलो बोलो जल्दी से, तो हमको पता चल जाएगा सबको ऑडिबल है।
Hello sir. Hello sir.
ठीक है, चलो हम लोग को सबसे पहले अभी सिंपल सिंपल microscope का पहले एक numerical करेंगे। सिंपल microscope के बाद फिर कंपाउंड microscope और उसके बाद फिर एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप। तो पहले हम लोग जो फॉर्मूला है उसको दो मिनट लिख लेते हैं, उसके बाद फिर numerical करेंगे। तो देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन लिखा हुआ है ना, ये सिंपल microscope का है, ठीक है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन सिंपल microscope का है। तो जिसको अगर आता है तो वो अटेम्प्ट कर सकता है, बाकी हम दो मिनट सिंपल microscope को एक बार रिकॉल करवा देते हैं, उसके बाद करेंगे उसको। तो सिंपल microscope में सिंपल microscope में कौन सा लेंस होता था नीतू? जो हम लोग सिंपल microscope पढ़ते थे उसमें कौन सा लेंस होता था सिर्फ? है नहीं नहीं, ऑब्जेक्टिव की आईपीस, ये पूछ रहे, आईपीस लेंस होता था।
Convex lens. I P.
हाँ, आईपीस लेंस होता था। उसका रे डायग्राम बड़ा सिंपल बनता था, यहाँ पर ऐसे करके आईपीस लेंस होता था और ये होता था उसका ये प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पर ऑप्टिकल सेंटर, यहाँ पर होता था ऑब्जेक्ट, इससे एक रे निकलता था और यहाँ पर एफओ होता था, उससे पास करता था ये रे, और दूसरा रे कहाँ से पास करता था? ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। उसके बाद फिर इन रेज को हम लोग क्या करते थे? बैकवर्ड प्रोड्यूस करते थे। तो बैकवर्ड प्रोड्यूस करने पे यहाँ पर क्या बनता था? इमेज, यही होता था। इमेज थोड़ा और पीछे बनेगा, है ना, इमेज यहाँ पर थोड़ा और पीछे होगा, ठीक है। इसको हम लोग कौन सा डिस्टेंस बोलेंगे बताओ जल्दी से, इसको कौन सा डिस्टेंस बोलेंगे हम लोग?
Sir डायग्राम अच्छे से नहीं दिख रहा।
डायग्राम नहीं दिख रहा अच्छे से, अच्छा आ, हाँ अब दिख रहा है। चलो बताओ ये जो डिस्टेंस है ये कौन सा डिस्टेंस होगा, जल्दी से बताओ।
इमेज डिस्टेंस
हाँ
माइनस डी।
हाँ, ये है image distance of eyepiece lens, और ये क्या है? Object distance of eyepiece lens, क्योंकि ये आईपीस लेंस है इसलिए सबको हम वी वी लिख रहे हैं, ठीक है। अभी तुम लोग से पूछेंगे बहुत क्वेश्चन, इसलिए थोड़ा देख लो पहले वाला, है ना। देखो यहाँ पर <clears throat> अगर हम तुमसे ये पूछें, तुम बताओ जरा ये खुशबू कि फोकल लेंथ ऑफ, इसको एफ ही लिखना चाहिए क्योंकि आईपीस है ना, एफ ही लिखना चाहिए इसको, ठीक है। Focal length of eyepiece lens एक यहाँ पर भी होगा, तब ना ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में ऑब्जेक्ट को रखे हैं तो इमेज बना है। यहाँ पर एफ ई इधर क्यों होगा? क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखती हो तब ना यहाँ पर इमेज बनता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, है ना, तो इसीलिए यहाँ पर एफ ई होगा। तो ये बताओ कि ये एफ ई नेगेटिव होगा कि पॉजिटिव? अब तुमको सोचना है कौन सा एफ ई के बारे में बोल रहे हैं। नहीं नहीं, हम, हम तुमको ये नहीं बता रहे कि किस एफ ई का बात कर रहे हैं हम, ये वाला या ये वाला, उसके बारे में हम तुमको नहीं इंडिकेट कर रहे हैं। तुम ये बताओ कि जब तुम न्यूमेरिकल सॉल्व करोगी और जब तुम एफ ई को यूज करोगी, यानी कि focal length of eyepiece in case of microscope, तो तुम एफ ई को नेगेटिव लोगी न्यूमेरिकल में या पॉजिटिव? न्यूमेरिकल में मान लो एफ ई दिया रहेगा, नेगेटिव लोगी। चलो तुम बताओ ये शिखा, एफ ई अगर तुमको न्यूमेरिकल में दिया रहेगा फोकल लेंथ ऑफ आईपीस, तो उसको तुम नेगेटिव लोगे कि पॉजिटिव? बोलो
तो पॉजिटिव because convex lens है।
तुम बताओ जरा ये शिरीन, ये एफ ई को नेगेटिव या पॉजिटिव क्या लोगी, क्या लेना पसंद करोगी?
सर नेगेटिव है।
नेगेटिव लोगी। तुम बताओ भाई ये, आ, अमीषा, बोलो नेगेटिव लोगी एफ ई को या पॉजिटिव?
नेगेटिव लेंगे।
नेगेटिव। तुम बताओ नीतू जल्दी से, नेगेटिव या पॉजिटिव एफ ई को?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव। क्यों? रीजन, रीजन उसका पॉजिटिव लेने का उसका रीजन, हम्म, रीजन कुछ नहीं है। देखो जिस तरफ इंसिडेंट रे जाता है उस डायरेक्शन को हम लोग पॉजिटिव मान के चलते हैं, तो इंसिडेंट रे इस तरफ जा रहा है, लेकिन यहाँ पर कौन सा एफ ई यूज हुआ ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला एफ ई यूज हुआ या फिर ये वाला यूज, तो ये वाला हुआ है, इसका तो कोई काम ही नहीं है। रेस कहाँ से पास किया है, रेस कहाँ से पास किया है, ये वाले से ना, इससे रेस थोड़ी पास किया है। तो रेस जिससे पास होता है उस एफ ई को हम लोग लेते हैं, यानी कि उस फोकल लेंथ को लेते हैं। तो फोकल लेंथ ये वाला लेंगे ना हम लोग, क्योंकि इससे रेस पास किया है, तो ये फोकल लेंथ क्या है, पॉजिटिव। तो यानी कि focal length of eyepiece lens in, in, in case of simple microscope हमेशा तुमको पॉजिटिव लेना है, ऑलवेज, हमेशा न्यूमेरिकल में ऑलवेज। यूई क्या होगा, यूई तो नेगेटिव होगा, ये तो पक्का है, और वी, वी भी नेगेटिव होगा, ये सब तो कंफर्म है भाई, इस तरफ है और रेज उस तरफ जा रहा है, तो ये दोनों तो नेगेटिव होगा, वो तो पक्का है। इसी में बड़ा कंफ्यूजन रहता था कि ये एफ ई को हम लोग को कौन सा लेना है, इस एफ ई को लेना है या इस एफ ई को लेना है, ये बड़ा कंफ्यूजन होता था। अब सुनो ध्यान से, अब फॉर्मूला पे आते हैं इसका। पहले भाई इसका मैग्निफिकेशन कितना होता है, जो फॉर्मूला मैग्निफिकेशन का, नीतू तुम बताओ इसका मैग्निफिकेशन कितना होता है, डी बाई यू ई होता है ना, डी बाई यू ई होता है। और उसके बाद इसके अंदर दो केस बनता था, पहला जब मेरा इमेज डिस्टेंस क्या होता था, डी, तो जब इमेज डिस्टेंस डी होता था तो उस केस में मैग्निफिकेशन कितना आता था, बोलो बताओ, मैक्सिमम की मिनिमम?
खुशबू तुम बताओ, मैक्सिमम आएगा कि मिनिमम आएगा जब इमेज डिस्टेंस डी लोगी तो? है मैक्सिमम
सर वो तो कंपाउंड microscope में था ना।
कंपाउंड microscope में, तो ये क्या है फिर? आई देखो ये जो सारा डिस्कशन चल रहा है ये आईपीस लेंस के लिए चल रहा है, और जो सिंपल microscope होता था उसमें भी तो भाई आईपीस लेंस होता था ना, तो ये केसेस भी तो हम तुम लोग करवाए थे ना कि जब इमेज डिस्टेंस डी रहेगा यानी कि लीस्ट डिस्टेंस, तो उस समय मैग्निफिकेशन आएगा one plus D by F E. और जब दूसरा केस एक और क्या होगा, दूसरा केस एक और क्या होगा, दूसरा केस में भाई तुम्हारा इमेज डिस्टेंस क्या रहेगा, इन्फिनिटी। दूसरा केस में इमेज डिस्टेंस को इन्फाइनाइट लोगी तो उस केस में मैग्निफिकेशन लीस्ट आएगा और कितना आएगा, डी बाई एफ ई। तो ये फॉर्मूला अगर याद नहीं तो बड़ा, बड़ा दिक्कत है। अब बात ध्यान से सुनना, ये फॉर्मूला समझ में आया है? ये सब कहां से आया फॉर्मूला? ये उसका मेन फॉर्मूला, और इससे ये दोनों हम लोग ड्राइव करके निकालते हैं। इमेज डिस्टेंस इन्फिनिटी के लिए ये वाला होगा और लीस्ट डिस्टेंस रहेगा तो ये वाला होगा, ठीक है, आया होगा समझ में फॉर्मूला दोनों। और ये उसका मेन फॉर्मूला होता है, और यहाँ पर यूई का मतलब ये यूई और डी का मतलब लीस्ट डिस्टेंस, ठीक है। अब सवाल ये है कि इन दोनों को न्यूमेरिकल में ना देखो, न्यूमेरिकल जो भी हम लोग करेंगे, जैसे ये वाला न्यूमेरिकल, तो उसमें तुमको ये सब फॉर्मूला का ज़्यादा यूज हो रहा है, ये वाला का उतना यूज नहीं हो रहा है, ज़्यादा तो यूज किसका हो रहा है, ये दोनों फॉर्मूला का। तो इन सबको एफ ई को, डी को, एफ ई डी ये सब जो लिखा है, इसको हमको विथ साइन कन्वेंशन रखना है या विदाउट साइन कन्वेंशन, बताओ सोच के।
With sign convention.
तुम बताओ ये शिखा, इन सारे को विथ साइन कन्वेंशन रखोगे या विदाउट साइन कन्वेंशन, बोलो।
Sir without जब वैल्यू पुट करेंगे तब साइन कन्वेंशन यूज कर लेंगे।
मतलब इनका जो जैसे डी तुम डालोगी तो माइनस ट्वेंटी फाइव डालोगी, है ना, डी को माइनस ट्वेंटी फाइव डालोगी।
Yes sir.
तुम बताओ, अ, शिरीन, इसको विथ साइन कन्वेंशन डालोगी न्यूमेरिकल में या विदाउट साइन कन्वेंशन, बोलो, क्योंकि भाई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से पक्का न्यूमेरिकल आएगा। बोलो जल्दी, क्या लगता है? तुम बताओ Neetu, with sign convention या विदाउट साइन कन्वेंशन? तुमको आवाज नहीं आ रहा शिरीन? नहीं मालूम, सब गलत बोल रहा है तुम लोग, सब गलत, सब कोई गलत बोल रहा है। इसको हमको विदाउट साइन कन्वेंशन पुट करना है हमेशा, विदाउट साइन ऑलवेज, हमेशा हमेशा ऑलवेज विदाउट साइन। क्यों? चलो इसका रीजन क्या होगा? ए किसका ये माइक है अजीब सा आवाज कर रहा है, अजीब अजीब आवाज आ रहा है, किसका माइक? ऑफ करो माइक, जिसका माइक है अजीब सा आवाज आ रहा है। सब कोई गलत बताया। इसको ये दोनों फॉर्मूलाज को विदाउट साइन कन्वेंशन लेना है हमेशा, हमेशा विदाउट साइन कन्वेंशन। उसका रीजन क्या है शिखा, इसको विदाउट क्यों रखना है, क्या रीजन हो सकता है उसका, सोच के बताओ।
क्योंकि हम लोग इस, इन फॉर्मूलाज को लाते कहाँ से हैं, किस फॉर्मूला का यूज करके हम लोग इन दोनों को लेके आए थे, ये फॉर्मूला का देखो one by F is equals to one by V minus one by U, यानी कि थिन लेंस फॉर्मूला का यूज किए थे ना, थिन लेंस का यूज करके इन दोनों को डराइव किए थे हम लोग। तो इसमें तो भैया पहले से ही साइन कन्वेंशन पुट कर लिए थे, ये दोनों जो फॉर्मूला हम लोग डराइव किए थे ये दोनों, इसमें पहले ही हम लोग साइन कन्वेंशन पुट कर चुके थे, तो फिर दोबारा क्यों पुट करोगी? तो जब भी न्यूमेरिकल सॉल्व करो और न्यूमेरिकल में ये दोनों फॉर्मूला का यूज हो तो इसको विदाउट साइन कन्वेंशन, ठीक है। और इसका क्या, ये वाले का, इस वाले का क्या, जो मेन फॉर्मूला है बताओ, इसको तुम विथ,
तो उसमें तो वही था ना।
इसको तुम विथ या विदाउट दोनों में से कुछ भी कर सकती हो, इसमें तुमको जो मन करे वो कर लो। क्यों, क्यों? देखो अगर तुम डी का साइन डालती हो तो क्या डालोगी, माइनस डी डालोगी या प्लस डी, बताओ। डी का अगर साइन डालती हो तो क्या डालोगी, माइनस डी या प्लस डी?
माइनस।
माइनस डी, क्योंकि इमेज तो इधर बनता है तो इसको माइनस डी। और यूई क्या होगा, यूई भी नेगेटिव होगा, तो ये भी नेगेटिव ये भी नेगेटिव, तो कट जाएगा ना दोनों, है। अगर तुम इसको साइन कन्वेंशन डालती हुई तो माइनस माइनस तो कट जाएगा, तो ये, तुम इसको चाहे साइन कन्वेंशन के साथ डालो या बिना उसके डालो, दोनों में काम चल जाएगा। लेकिन इसमें तो भाई क्या करना है, विदाउट साइन कन्वेंशन, क्योंकि इसमें तुम पहले ही पुट कर चुके हो साइन कन्वेंशन, इसीलिए। चलो अब हम लोग क्वेश्चन बनाते हैं सिंपल microscope के ऊपर। देखो ये वाला क्वेश्चन है, ये सब हम हटा रहे हैं, तुम ये क्वेश्चन ट्राई करो, फिर हम एक्सप्लेन कर रहे हैं क्वेश्चन। <clears throat> एक क्वेश्चन और है लेकिन वो बड़ा आसान है, ये तो एनसीईआरटी का था, वो जो एक और क्वेश्चन है वो सीबीएसई में आया, उसको दे रहे हैं। देखो भाई ये तो इसका भाई इसका ये सॉल्यूशन हुआ है ना। इसमें हम लोग क्या क्या किए, तो पहले हम लोग यहाँ पर बोला था हमको what is the closest and the farthest distance at which he can read the book by viewing through magnifying glass. तो क्लोजेस्ट डिस्टेंस पहले हम लोग निकाले, उसका कितना है closest distance, minus twenty five by six. Minus ये बता रहा है कि जो यू होता है यानी कि object distance of eyepiece lens, वो हमेशा नेगेटिव होता है। और यहाँ पर ये कौन सा हुआ, क्लोजेस्ट डिस्टेंस हुआ, तो इसलिए हम लोग वी को यहाँ पर डी लिए, क्योंकि क्लोजेस्ट का बात करना है ना, तो इमेज डिस्टेंस को डी लेंगे। और उसके बाद देख नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बोला था फारदेस्ट डिस्टेंस, तो फारदेस्ट डिस्टेंस कितना है इसका, U equal to minus five centimetre. Farthest distance minus five आया, और देखो कम ये फाइव आ रहा है और ये minus twenty five by six, ठीक है। तो ये नेगेटिव क्या बता रहा है फिर से कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव होता है आईपीस, ये मा-, सिंपल microscope का। और यहाँ पर फिर हमको नेक्स्ट पार्ट में बोला था मैक्सिमम, अ, अ, मैक्सिमम एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालने, तो मैक्सिमम वाला आया सिक्स, और एंगुलर मैग्निफिकेशन कभी नेगेटिव नहीं होता, हमेशा पॉजिटिव होता है। और मिनिमम एंगुलर मैग्निफिकेशन आया, मिनिमम वाला आया फाइव, ठीक है। अब हम यहाँ पर ना ये इस फॉर्मूला से भी निकाल लिए, M is equals to one by D, one plus D by F E, इससे भी ये सिक्स आएगा। और अगर ये जो मेन फॉर्मूला है डी बाई यू ई, इससे भी किया जाए तो इससे भी सिक्स आएगा, ठीक है। और वैसे ही हम यहाँ पर डी बाई यू ई जब मिनिमम निकालने बोला तो मिनिमम के लिए हम डी बाई यू यूज़ किए, उससे भी फाइव आया।
और ये जो मिनिमम का फॉर्मूला डी बाई एफ ई होता है इससे भी फाइव आया। यानी कि ये जो मिनिमम और मैक्सिमम एंगुलर मैग्निफिकेशन है उसको हम लोग कम, ये जो सिंपल microscope है उसका मेन फॉर्मूला से भी कर सकते हैं, और ये जो दो केस वाला फॉर्मूला है मिनिमम वाला और मैक्सिमम वाला, इससे भी कर सकते हैं। ठीक है, ये कहानी हुआ उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है। <clears throat> आंसर बताओ डायरेक्ट इसका। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? A thin lens of focal length 5 centimetre is used as a simple microscope by a person with normal near. Normal near का क्या मतलब है? नॉर्मल नियर का मतलब है कि इमेज डिस्टेंस क्या लोगी बोलो नॉर्मल नियर में?
Five centimetre.
हाँ, 25 सेंटीमीटर। और माइनस की प्लस माइनस।
Minus.
उसके बाद इसमें बोला है कि what is the magnifying power of microscope. Magnifying power पूछा है, लेकिन किसका? नॉर्मल नियर का। तो नॉर्मल नियर में मैग्निफिकेशन मिनिमम की मैक्सिमम? नीतू, नॉर्मल नियर में जो मैग्निफिकेशन होता है वो मिनिमम की मैक्सिमम बताओ, तुम बताओ शिखा।
Maximum.
तो एक्सप्रेशन क्या लिखेंगे हम इसका मैग्निफिकेशन का for normal near? Normal adjustment भी लिखता है, नॉर्मल नियर को नॉर्मल एडजस्टमेंट भी लिख सकता है, एक ही बात होगा। ठीक है, क्या लिखेंगे उसको? 1 प्लस डी बाई एफ ई होगा, है? मैक्सिमम का बात किया है ना, तो मैक्सिमम को तो यही होता है। और m is equals to 1 plus, इसको कितना डालोगे खुशबू? माइनस पच्चीस। इसको हम लोग कितना डालेंगे? डी को माइनस पच्चीस, है ना, है?
हाँ यस सर।
इसको माइनस पच्चीस डाल दें शिरीन।
माइनस ट्वेंटी फाइव डालेंगे सर।
हम्म, तुम बताओ शिरीन, ये माइनस ट्वेंटी फाइव
हाँ सर।
है बुड़बक लोग भाई, ये, ये वाला जो फॉर्मूला है इसको विदाउट साइन कन्वेंशन ना, इसको विदाउट साइन करना है ना, है? क्योंकि इसमें तुम पहले से ही साइन कन्वेंशन लगा चुकी हो। वही तो बताए थे स्टार्टिंग में, जब स्टार्ट किए थे पढ़ाना उस समय वही तो बताए थे कि ये जो फॉर्मूला है, ये वाला चाहे ये वाला, m is equals to D by F E, ये दोनों जो फॉर्मूला है केसेस वाला, इसमें साइन कन्वेंशन यूज नहीं करना है, क्योंकि इसमें पहले से ही तुम साइन कन्वेंशन लगा चुकी हो। ठीक है, तो डी कितना डालोगी? सिर्फ 25, और एफ ई कितना, फोकल लेंथ कितना, 5, तो यानी कि विदाउट साइन, तो कितना आएगा आंसर? 5 प्लस 25 बाई 5, तो ये हो जाएगा तीस बाई पाँच, यानी कि छः तो मैग्निफिकेशन कितना आया? Six which is the correct answer यही आंसर दिया ये आंसर बुक में। मैग्निफिकेशन कितना आएगा? सिक्स ऐसे छोटा सा क्वेश्चन आता है, ऐसा वाला है ना? ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है तुम्हारा सिंपल microscope के ऊपर। चलो अब हम लोग कंपाउंड का करेंगे, ठीक है? इसको हटाते हैं कंपाउंड microscope पे आते हैं। मान लो तुम इस फॉर्मूला को यूज़ करती हो तो डी कितना डालोगी? पच्चीस। यूई यूई का मतलब क्या है? Object distance of eyepiece lens कहाँ दिया है? यूई कहाँ है? यूई है क्वेश्चन में। हम्म? यूई तो है ही नहीं तो इससे नहीं बनेगा। ये फॉर्मूला तुमको तभी यूज़ करना है जब क्लियरली क्वेश्चन में बोले एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालने। यहाँ पर तो तुमको केस के बारे बात कर रहा है ना। देखो यहाँ तो क्लियरली बोला है केस के बारे, नॉर्मल नियर। तो नॉर्मल नियर ये वाला फॉर्मूला होता है ना नॉर्मल नियर के लिए। क्यों? क्योंकि इसमें हम लोग इमेज डिस्टेंस क्या लेके चले थे? डी माइनस डी लिए थे और इसको डराइव करके लाए थे ये वाले एक्सप्रेशन को, ठीक है। किस फॉर्मूला का यूज करके हम लोग इसको ड्राइव किए थे, जरा बताओ सोच के। ये जो हम लोग लाए थे ड्राइव करके किस फॉर्मूला से? थिन लेंस फॉर्मूला। तो इसको डराइव करके हम लोग लाए थे। और ये तो भाई उसका सिंपल मैग्निफिकेशन हुआ। इसको तुमको तब तक यूज नहीं करना जब तक क्वेश्चन में नहीं लिखा रहा है कि कैलकुलेट द एंगुलर मैग्निफिकेशन, तब इसको यूज करना है। बाकी या तो ये या तो ये वाला। ये कब के लिए होगा? जब क्या बोलेगा तुमको, जब क्या बोलेगा तुमको, हैं, ये वाला कब यूज करोगी? जब तुमको बोलेगा फार अवे, फार अवे बोलेगा या इन्फिनिटी।
सर अगर फोकल लेंथ का भी वैल्यू दिया होगा तो यूज कर सकते हैं ना?
फोकल लेंथ कहाँ दिया हुआ है? किसमें? इसमें, ये,
मतलब दिया रहेगा तो मैं पूछ रही हूँ।
इसमें जो, तो इसमें तो दिया ही है भाई पांच, इसमें तो दिया था उसी को ना पुट किए।
क्वेश्चन में दिया रहेगा।
हम्म,
मतलब सॉरी यूई का वैल्यू अगर दिया रहा है तो?
अच्छा, अगर यूई का वैल्यू दिया रहे तो तब भी इसको यूज मत करना, आंसर गलत आएगा, क्योंकि ये तो मेन फॉर्मूला है ना, इसके हेल्प से केस बनता है, इसी से केस बनता है ना ये दोनों केसेस, समझी? तो इसको यूज मत करना हमेशा, नहीं तो इससे भाई गलत होगा फिर। तुमको यूज देखना है, क्वेश्चन पढ़ना है पहले। यहां पर नॉर्मल नियर बोला तो तुम ये लगाओगी, अगर बोलता फार तो ये लगाओगी। इसका यूज नहीं करना है। इसका यूज कब करना है? जब क्या लिखा रहे, एंगुलर मैग्निफिकेशन, जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में था एंगुलर मैग्निफिकेशन, तो एंगुलर मैग्निफिकेशन लिखा रहेगा तब इसको यूज करना। समझ में आया क्या बोल रहे हैं, हैं?
यस।
और इसका भी तरीका है यूज करने का। इसमें ये जो यू निकलेगा ना, ये यू देख रही हो, ये यू दो टाइप का निकलेगा, एक मिनिमम वाला और एक मैक्सिमम वाला, दो यू निकलेगा ना। तो अगर तुमको मिनिमम और मैक्सिमम दोनों पता है तब तुम इसको यूज करोगी। जैसे इसमें, चलो तुम बताओ शिखा, इसमें जो यू है ये वाले में, इस वाले में you maximum होना चाहिए कि मिनिमम, जो ये फॉर्मूला हम यूज किए उसमें है?
सर उसमें यू मिनिमम होगा।
क्यों?
सर तो मैग्निफिकेशन मैक्सिमम आएगा।
हाँ क्योंकि यहाँ पर बोला है नॉर्मल नियर, और देखो u जो है m के इनवर्सली है, तो u को यहाँ मिनिमम लेंगे तब ना ये मैक्सिमम होगा। तो तुम समझ लो खुशबू, तुमको ये भी देखना है, अगर इसको यूज करोगी ना तो तुमको ये देखना पड़ेगा कि वहां पर u minimum दिया है कि u maximum, उसको भी चेक करना होगा, उसके बाद इसको यूज करोगी। लेकिन यहां तो कहीं बात नहीं किया है u minimum u maximum का। देखो पिछले वाले क्वेश्चन में हम लोग इसको यूज किए कि नहीं, पिछले वाला जो न्यूमेरिकल बनाए उसमें इसको यूज किए हैं। क्यों यूज किए? क्योंकि उसमें बोल दिया था ना कि हम लोग निकाल चुके थे उसमें u minimum और u maximum, लेकिन इसमें थोड़ी निकाले हैं, इसमें कहाँ निकाले हैं, इसमें तो हमको u, u के बारे में कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है। समझ में आया क्या बोले? तो इसको यूज नहीं करोगी, ठीक है, इसको तब यूज करोगे जब तुमको u minimum u maximum पता रहेगा।